हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे दो प्रमुख और खतरनाक वायरसों chikungunya और टाइफाइड के बारे में। हम देखेंगे कि इनके लक्षण क्या होते हैं, प्रोफिलैक्टिक्स क्या होते हैं और इनसे बचने के उपाय क्या हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इसे लाइक सब्सक्राइब करना न भूलें ताकि आप हमारे नए वीडियो की अपडेट्स सबसे पहले प्राप्त कर सकें। Chikungunya virus. Chikungunya एक मौसमी बीमारी है जो मस्सों, हड्डियों और जोड़ों में दर्द उत्पन्न करती है। डॉट इसके लक्षण में बुखार, ज्वर और शरीर में दर्द शामिल हैं। डॉट वायरस को एडिस मच्छर के काटने से फैलता है। टाइफाइड वायरस। टाइफाइड एक पानी में मिली बीमारी होती है जो खाने पीने से फैलती है। डॉट लक्षण में बुखार, पेट दर्द और थकान शामिल हो सकते हैं। डॉट स्वच्छता का ध्यान रखने और सफेद पानी का सेवन करने से टाइफाइड से बचा जा सकता है। प्रोफिलैक्टिक्स। Chikungunya और टाइफाइड से बचाव के लिए मच्छरों से बचाव करना महत्वपूर्ण है। डॉट मच्छरों के काटने से बचने के लिए मॉस्किटो नेट, मॉस्किटो रिपेलेंट और बाल्म्स उपयोगी होते हैं। बचाव के उपाय। सफाई का ध्यान रखें, सब्जियों और फलों को अच्छे से धोएं और पकाएं। डॉट सफेद पानी का सेवन करें और खाने का ध्यान रखें। डॉट मच्छरों से बचने के उपायों का पालन करें। संक्षिप्त में, chikungunya और टाइफाइड वायरस खतरनाक बीमारियां हैं, लेकिन स्वच्छता और प्रोफिलैक्टिक्स के माध्यम से हम इनसे बच सकते हैं। सबसे महत्वपूर्ण है कि हम अपने आसपास के वातावरण को स्वच्छ और स्वस्थ बनाए रखें। इस वीडियो में हमने देखा कि chikungunya और टाइफाइड क्या होते हैं और इनसे कैसे बचा जा सकता है। हमारे स्वास्थ्य को सुरक्षित रखने के लिए सफाई और हाइजीन अपनाना अत्यंत महत्वपूर्ण है। ध्यान रखें, स्वस्थ रहें और सुरक्षित रहें।